पूजापार्ट में कपूर का इस्तिमाल जरूरी माना जाता है कपूर की विना आरती और हवन अधूरा होता है इसे चलाने से ना सिर्फ घर का वातवरान सुगंदित बना रहता है बलकि ये घर की नकारात्मक उर्जा को भी नश्ट करता है कपूर जिलाने से घर में कोशाली और सकरात्मक उर्जा आती है कपूर में कोछ औसदी गुड़ भी होते है इसके अलाबा जोदेश उपायों में भी कपूर का खूब इस्तिमाल किया जाता है कपूर के टोटके ग्रह और वास्तु दोस दूर करते है आईए जानते हैं कपूर से जुड़े इन खास उपायों के बारे में कपूर के चमतकारी टोटके घर के सदस्यों के काम में अक्सर बादा आती है तो घर में सुभै शाम कपूर जिलाना चाहिए इससे घर का वतवरण शुद होता है और निकारात्मक शक्तियां घर से दूर जाती है कपूर जिलाने से घर में सुख शांती बनी रहती है घर का वास्तु दोस दूर करने में कपूर बहुत उपयोगी है एक कटोरी में कपूर के कुछ टुकडे लेकर वास्तु दोस वाले स्थान पर रग दे कपूर जब खत्म हो जाए तो वहां कपूर के नए टोड़े रख दें कुछ दिनों तक लगातार ऐसा करने से वास्तु दोस धीरे धीरे दूर हो जाएगा कुंटली में पेतरे दोस या काल सर्प दोस हो तो व्यक्ति की तरक्की रुख जाती है एसा राहो और केतु ग्रह के कारण भी होता है इन दोसों से मुक्ति पाने के लिए घर में तीन समय सुबह, शाम और रात में कपूर चलाना चाहिए एसा करने से इन दोसों से जल्द मुक्ति मिल जाती है आज ही अपनी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए अभी संपर करें डॉक्टर पराश जी को आपकी सभी समस्या का समाधान करके देंगे तो अभी संपर करें डॉक्टर पराश्मा, शर्मा, आख्या, गुरुजी, भूतनात, अग्वरी, कामख्या वाले जी से ये आपकी समस्य का समाधान करके देंगे तो अभी संपर करें इनका नंबर स्क्रिन पर दिया गया है जो की है 813304-3407 धन्यवाद